नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। रेलवे के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, खास करके मैथ्स के सब्जेक्ट के लिए। अब यहाँ पर मैं वो बातें बतलाऊंगा जो रियलिस्टिक चीज़ें हैं, जो मैंने फेस की, वो सारी एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दूसरी चीज़, जो बदलाव रेलवे में हुआ है, देखिए syllabus मैथ्स का कुछ भी नहीं बदला, लेकिन जो पूछने का तरीका है और क्या तरीका में बदलाव किया टीसीएस ने, वो सारी बातें एज it is मैं रखूंगा। चाहे आप एलपी की तैयारी कर रहे हो, चाहे टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हो, चाहे एनटीपीसी ग्रुप डी जेई की जो भी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि उस टाइम हमने भी दिया पेपर सीबीटी वन चीज़ें क्वालिफाई की, सीबीटी टू की, साइको की, सारा आंसर की हमने इसमें भी डाल रखा है रिजल्ट वगैरह यूट्यूब पे। लेकिन बहुत जल्द मैं आपको ये दिखलाऊंगा कि जो ट्रेड पेपर है और मेरा जो ट्रेड था फीटर ट्रेड, तो आपको मैं ये दिखलाना चाहता हूँ कि एक्यूरेसी कितना मायने रखती है। मात्र और मात्र मैंने 30 से 32 सवाल अटेम्प्ट किए थे और उस 30-32 में मैंने 25-26 सवाल सही किए। तो ये एक्यूरेसी देखिएगा और उसमें नॉर्मलाइजेशन हो के पेपर टू में जो पार्ट बी है, यानी सीबीटी टू में जो पार्ट बी होता है ट्रेड, आप कितना आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं एक सही अप्रोच अगर लेकर चलते हैं तो। किसी के भी ट्रेड में आप कोई भी ट्रेड का पेपर आप दे रहे होंगे तो उस पर हम लोग आएंगे अगले वीडियो पे। लेकिन इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे क्योंकि देखिए अभी का जो आप यूट्यूब पे देखते हैं बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग के पीछे लोग पागल हैं और आप बड़े-बड़े टीचर भी आपके साथ लगे हुए हैं। ये गलत टाइम है। अब आपने आपको शिफ्ट करना है आपको सीबीटी वन मोड में, पहली चीज़ तो ये। दूसरी बात कि क्योंकि अभी कट थ्रो कंपटीशन है दोस्तों, इस बार की बात की जाए नंबर ऑफ एप्लीकेंट भी बहुत ज़्यादा होंगे। दूसरी बात इनकी तैयारियां भी शानदार है, तो आपकी कट ऑफ इस बार पिछले साल से भी ज़्यादा होंगे। और दूसरी बात इस बार पंद्रह गुना ही रिजल्ट दिया जाएगा, कंपैरेटिवली पिछले बार बीस गुना रिजल्ट दिया गया था। नेक्स्ट, इस वीडियो में मैथ्स में कंप्लीट चीज़ें मैं बतलाऊंगा। टॉपिक्स तो आपको पता ही है कि आपको ये ये टॉपिक पढ़ना है, ये सारी चीज़ें, लेकिन इसमें क्या बदलाव है, क्या आपको करना चाहिए, कौन कौन सी बुक आपको पढ़नी चाहिए स्पेशली मैथ्स के लिए, ये सारी बातें हम लोग इस पर बात करेंगे, तो बने रहिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट, इस चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप स्पेशली मैंने रेलवे के लिए बनाया है, क्योंकि आपने देखा कि अभी मैंने जेएसएससी में काफ़ी शानदार कंटेंट दिया है, चाहे वो साइंस का क्षेत्र में हो, चाहे मैथ्स के क्षेत्र में हो, चाहे रीजनिंग हो। इसीलिए इस बार मैं आपको साइंस का भी, आप अभी देखिए आप लोग परेशान हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग को लेकर, बेसिक साइंस है, तो आप देखिए कंटेंट की क्वालिटी क्या होती है। मैंने लिंक दिया है कमेंट सेक्शन में, आप जा करके केवल देखिए इंजीनियरिंग ड्राइंग का वीडियो है, ठीक है। दो चैप्टर मैंने कंप्लीट किया है और जिस तरह से चीज़ों को मैंने समझाया है वो आप एक बार देखिए, वो मैंने वो बातें रखी है और कितना इजी वे में चीज़ों को समझा जा सकता है, आप एक बार देखिएगा तो आप खुद बोलिएगा। नेक्स्ट, साइंस के भी मैंने फिजिक्स में बहुत सारे लेक्चर दिए, आप उसको भी एक बार विजिट कीजिए, आप खुद समझ पा रहे होंगे कि एनसीईआरटी बेस्ड चाहे वो एग्जाम्पलर हो, चाहे किसी का कोई भी पब्लिकेशन हो, आप कैसे उनको बना पा रहे होंगे अगर कंसेप्ट क्लैरिटी रखते हैं तो। तो वो सब एक बार आप जरूर फॉलो करिएगा। आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, सबसे बेस्ट, वहाँ पर सारी चीज़ें मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं हम लोग आज मैथ्स के syllabus के बारे में और मैथ्स में क्या किताबें आपको पढ़नी चाहिए, क्या एक स्ट्रैटेजी आपको फॉलो करनी चाहिए, क्योंकि आपको ये वो पेपर है जहां आपको 20 सवाल सीबीटी 1 में मिलेंगे और सीबीटी 2 में 25 सवाल। syllabus में कोई भी चेंज नहीं आपको देखने को मिलेगा, ना ही लेवल में कोई चेंज देखने को मिलेगा। तो कंप्लीट बने रहिएगा सीबीटी 1 और सीबीटी 2 दोनों के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, खास करके मैथ्स के क्षेत्र में। देखिए total number of question CBT one में 75 पूछे जाएंगे। इस 75 में आपको मैथ्स के 20 सवाल होंगे, जिसके लिए आपको टोटल 60 मिनट समय होगा और नेगेटिव मार्किंग 1/3 है, आप सभी को पता है। अब देखिए यहाँ पर यहाँ मैंने टॉपिक्स के नाम लिख दिए हैं, इससे आपको इतना परेशानी नहीं लेना। टोटल 23 चैप्टर मैंने लिखे हैं। एक नंबर सिस्टम है जिसमें लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन पे आपको ध्यान देना। ये मैं फटाफट टॉपिक पढ़ देता हूँ, एक बार देख लीजिएगा जो न्यू स्टूडेंट्स हैं। बाकी मेन बात करेंगे कि क्या बदलाव आया है, क्या बुक फॉलो करनी है और क्या स्ट्रेटजी आपको मेंटेन करनी है। Simplification, square, cube root, surds and indices, इसमें बहुत सारी चीज़ें, बोर्ड मास हो गया, डेसिमल हो गया, फ्रैक्शन हो गया, एलसीएम, एचसीएफ और एपीजीपी, ये पूरा नंबर सिस्टम का पार्ट हो जाता है। फिर इधर 7 नंबर से हम लोग चलेंगे रेशियो एंड प्रोपोर्शन पे। देखिए रेशियो एंड प्रोपोर्शन में आपको बहुत सारा चैप्टर कंप्लीट होता है। जब आप रेशियो एंड प्रोपोर्शन कंप्लीट करेंगे तो परसेंटेज और सॉरी पार्टनरशिप और एज भी आप उसी के साथ कंप्लीट करेंगे। Time and distance, train and boat, time and work, pipe and cistern, average और फिर मिक्सचर एंड एलिगेशन। और इसके बाद जब आप परसेंटेज का कंसेप्ट समझ लेंगे तो आप परसेंटेज को समझने के साथ साथ आपका प्रॉफिट एंड लॉस और डिस्काउंट कंप्लीट हो जाएगा, C I S I instalment complete हो जाएगा। फिर इधर आपका एडवांस सेक्शन जब बनता है तो आपका mensuration two D three D very very important railway के पॉइंट ऑफ व्यू से, algebra, geometry, coordinate geometry, trigonometry, statistic very very important. तो ये टोटल 23 चैप्टर हैं जो आपको मैथ्स में पढ़ने हैं। और कुछ कुछ चीज़ें आप छूट रहे हैं तो देखिए वो किसी न किसी टॉपिक के सब्जेक्ट के इसी में से इंक्लूडेड होगा, ठीक है ना। तो ये मेनली 23 चैप्टर हैं जो आपको मैथ्स में कंप्लीट करने हैं, सीबीटी 1 के लिए भी और सीबीटी 2 के लिए भी अच्छे से। अब बात करते हैं हम लोग कैसे आप इसको तैयार करेंगे, इस पे आते हैं। देखिए रेलवे अगर बात किया जाए मैक्सिमम चांसेस है कि इस बार भी टीसीएस ही पेपर कंडक्ट कराएगी, जो भी करवाए, ठीक है ना। लेकिन आपको उसके लिए तैयार होना, मैं उसका फॉर्मूला आपको बतलाता हूँ। सबसे पहले चीज़ है कि आप जो भी टॉपिक पढ़ें उसका पहले कंसेप्ट बिल्डअप करेंगे। जैसे एक एग्जांपल रेशियो एंड प्रोपोर्शन आपने पढ़ा तो आपने उसका कंसेप्ट पूरा सारे टाइप वाइज रेशियो के पढ़ लिए, चाहे उसका मिल्क वाटर वाला कंसेप्ट हो, चाहे पॉपुलेशन वाला कंसेप्ट हो, शुगर मिल्क वाला, मतलब जितने भी टाइप्स के बनेंगे वो सारा आपने पहले कंसेप्ट बिल्डअप कर लिया, ठीक है। चाहे आप यूट्यूब में पढ़ के, चाहे किसी के भी पेड कोर्स में, चाहे हमारे साथ जुड़ करके आपने कंप्लीट किया हो, जैसे भी आपने कंसेप्ट बिल्डअप किया। अब देखिए अगर आपको कोई मतलब कि स्पेशलिस्ट मैथ्स के लिए कोई बुक लेना है तो आप आर एस अग्रवाल ले सकते हैं, स्पीडी का ले सकते हैं, घटना चक्र का ले सकते हैं, बहुत सारे पब्लिकेशन अरिहंत का भी है, ले सकते हैं। लेकिन मैं सबसे अच्छा सजेशन दूंगा कि जैसे आपने रेशियो एंड प्रोपोर्शन खत्म किया, मैं एक चैप्टर का नाम लिया, आपका कुछ भी हो सकता है, अलजेब्रा हो सकता है, मेंसुरेशन होता है, जो भी होगा, आपने सबसे पहले कंसेप्ट बिल्डअप कर लिया चैप्टर का, उसके बाद तुरंत शिफ्ट होना है आपको वो किताब के पास, वो किताब इन द सेंस की जो पी वाई क्यू बुक आपके टॉपिक वाइज होंगे, जैसे कि रेशियो एंड प्रोपोर्शन के जितने भी रेलवे ने कंडक्ट करवाए थे पेपर 2018 से, वो सारे टॉपिक वाइज होंगे। तो आप उसको निकालेंगे, रेशियो एंड प्रोपोर्शन के वो सारे क्वेश्चन लगाएंगे 2018, उसका सॉल्यूशन है या फिर यूट्यूब में पढ़ा रहे होंगे टीचर, आप पेड कोर्स में कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला टारगेट आपका कंसेप्ट बिल्डअप करना है। सेकंड काम आपका टीसीएस बेस्ड जो क्वेश्चन आया हुआ है, जो टीसीएस ने पूछा है रेलवे ऑफिशियली, वो सारे किताब को पहले आप बाई करेंगे, मिल जाएगा कहीं से भी, ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं या कोर्स में ही बहुत सारे टीचर पढ़ाएंगे, हम लोग भी करेंगे, तो आप वहां से पहले करेंगे। थर्ड में आपको काम करना है जो लेटेस्ट एसएससी के एग्जाम हुए हैं 2020 से लेके 24 तक, टीसीएस के सारे क्वेश्चन प्री एग्जामिनेशन का। ऐसा इसीलिए क्योंकि एनटीपीसी का पेपर हो चाहे ग्रुप डी में आपका एज इट इज कॉपी किया है यहाँ से, ये मैं दिखलाऊंगा भी आगे के वीडियो में, तो इसीलिए इसके बाद आपको ये करना है। जब ये तीन चीज़ आपके हो जाएंगे, यकीन मानिए बहुत शानदार में आपका मैथ्स स्ट्रांग हो जाएगा। अब बदलाव क्या हुआ है मैं आपको बतलाता हूं कि मैथ्स में क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। क्योंकि देखिए जब एनटीपीसी का सीबीटी टू मेंस का पेपर हुआ, ग्रुप डी का पेपर हुआ, तो वो बदलाव वहां से ही स्टार्ट हुआ था मैथ्स में भी और रीजनिंग में भी। तो रीजनिंग की बातें हम लोग बाद में करेंगे और साइंस की भी बातें बाद में करेंगे, एनसीईआरटी कैसे करना है, उसके अलावा और क्या पढ़ना है। तो सबसे पहला चीज़ कि आपको मैथ्स में कैलकुलेशन स्ट्रांग करना है। कैलकुलेशन स्ट्रांग करना इन द सेंस कि पहले के टाइम में आपको 20% मैथ में दिया जाता था, 10% दिया जाता था, 50% दिया जाता था, 60% दिया जाता था, अब आपको वैल्यू मिलेगा 33%, ठीक है ना। तो यानी कि आपको फ्रैक्शन में चीज़ें खेलनी, जितनी अच्छे आप स्ट्रांग होंगे उतना जल्दी आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पा रहे होंगे और डेसिमल तक पहुंच पा रहे होंगे। दो दो तीन तीन ऑप्शन आपको मैच करेगा डेसिमल तक, तो उसके लिए आपको कैलकुलेशन स्ट्रांग करना होगा, पहली चीज़ तो ये। दूसरा, सवाल का नेचर में क्या चेंजेस मिलेगा कि जो सवाल पहले छोटे-छोटे पूछे जाते थे, अब सवालों को थोड़ा लेंदी किया जा रहा था ताकि आपका टाइम कंज्यूम किया जा रहा पढ़ने में और आपका कंसंट्रेशन भंग हो, इसके लिए थोड़ा लेंदी क्वेश्चन बनाया जा रहा। ये दो सबसे इंपॉर्टेंट मेजर बदलाव आपको मैथ्स में, और यही सेम चीज़ आपको रीजनिंग में भी मैं आपको बतला दूं अभी। तो ये दो इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो बदलाव की बातें कर दी है मैंने, ठीक है। ये बुक की बातें मैंने बतला दी है और ये सारे टॉपिक्स की बातें मैंने बतला दी है, ठीक है। दैट्स ऑल. ये चीज़ें अगर आप फॉलो करते हैं, देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं यूट्यूब पे, आप इधर उधर की चीज़ें देखिएगा, लेकिन जो एग्जैक्ट चीज़ें जो हुई है रेलवे में अभी तक, और यही आगे का पैटर्न चलेगा दोस्तों, यकीन मानिए। आप इसके लिए तैयार करिए खुद को। आप में से मेजर स्टूडेंट है, ये सारी चीज़ें आपने नहीं की होगी, इसलिए सीबीटी वन मैथ्स के लिए, रीजनिंग के लिए और साइंस के लिए इसको फोकस करिए। रीजनिंग और साइंस के लिए भी मैं बहुत जल्द एक से दो दिन के अंदर मैं वीडियो बनाऊंगा। बाकी ये सारी चीज़ें मैं इसलिए बताऊंगा, बतला भी रहा हूं या बतला पा रहा हूं, क्योंकि इन सारी चीज़ों को मैंने फेस किया और हर एग्जाम का मैं रिव्यू करते रहता हूं। ये बहुत अच्छा खासा अब अपना एक्सपीरियंस भी हो गया। बाकी जब आप वीडियो देखेंगे कंटेंट की, यानी कि क्लासेस की देखिए, इंजीनियरिंग ड्राइंग का देखिए, साइंस का देखिए, तब आप खुद समझ जाइए कि क्या क्वालिटी आपको दी गई है। बाकी अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे। मैथ्स के ये सारे तेईस चैप्टर अच्छे से रेडी कर लीजिए, मैं एक बार इसको स्क्रॉल कर दिया हूँ, ठीक है। और ये पीडीएफ भी मैं शेयर कर दूंगा ग्रुप में, इस ग्रुप को जरूर से ज्वाइन करिएगा, लिंक स्पेशली रेलवे के स्टूडेंट्स के लिए, तो जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। ये सारे बुक्स भी मैंने बतला दिए आपको, ये बुक को फॉलो करना, P Y Q topic wise, railway के सबसे पहले टीसीएस के क्वेश्चन बनाने, सबसे पहले तो कंसेप्ट बिल्डअप, उसके बाद टीसीएस के क्वेश्चन, और उसके बाद एसएससी के पूछे गए टीसीएस के द्वारा, ठीक है। बाकी जो बदलाव है, कैलकुलेशन स्ट्रांग करना है और नम जो क्वेश्चन को लेंदी बनाया गया, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। बाकी बने रहेंगे हम लोग, चीज़ें आपके साथ अपडेट करते रहेंगे, क्या क्या कैसे चीज़ें आपको करनी है। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।